नमस्कार दोस्तों, मैं रीता स्वागत करती हूँ आपका Rita ji Bihari kitchen में। तो देखिए दोस्तों, ये चना का दाल लिए हैं और उड़ीद का दाल लिए हैं, दोनों का मिक्स दही बड़ा बनाए हैं। तो इसको हम तीन घंटा पहले डाल दिए थे पानी में तो ये फूल गया है। तो अब इसको हम पीस लेते हैं अच्छी तरीके से। तो देखिए ये हमारा पिसा गया है। तो बहुत लोग बोलते हैं कि ये उड़ीद का दाल नुकसान करता है, बातर होता है, तो इसलिए इसमें हम चना मिला है। आप सिर्फ़ चना का भी डाल सकते हैं। तो इसमें देखिए हम ये लिए गोलकी काला मिर्च, इसको हम हल्का दरदरा कर लिए हैं, कूट लिए हैं और कूट के इसमें डालेंगे। ये दस पंद्रह काली मिर्च है, आप कम भी डाल सकते हैं। इसमें हम कटा हुआ हरा मिर्च डालेंगे, दो कटा हुआ हरा मिर्च है और एक इंच अदरक है, इसको भी इसमें हम कद्दूकस कर लेंगे। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और थोड़ा सा इसमें हम काला नमक डालेंगे, आधा चम्मच से भी कम, मतलब एक चुटकी के अनुसार डाल दिए, सबको मिला देंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच मंगरेला जमाइन। मंगरेला जमाइन किसी भी चीज़ में डालिएगा तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये पेट के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो इस तरीके से बनाइए और बहुत अच्छा लगेगा आपको और नुकसान भी नहीं करेगा। तो देखिए इधर मेरा सब मिश्रण तैयार हो गया है। अब इसमें हम कढ़ाई को हम दिखा चढ़ा दिए हैं, कढ़ाई मेरा गर्म हो गया है। तो इसमें हम डालेंगे रिफाइन। आप इसमें तेल में भी बना सकते हैं, कड़वा तेल में भी बना सकते हैं, नॉर्मल तेल में जो भी आपको मन है, जो तेल आप खाते हैं उसमें बना सकते हैं। और ये देखिए आज हम गोल गोल वाला बड़ा नहीं बनाएँगे, बस इसी तरह चम्मच से नॉर्मल बड़ा बनाएँगे। एक बार हम गोल गोल वाला भी बड़ा बनाए हैं तो वो वीडियो मेरे चैनल पर है, आप चाहे तो जाकर देख सकते हैं। तो देखिए इसको हम डाल देते हैं सबको। तो देखिए हम सबको डाल दिए। आँच को तो मीडियम फ्लेम पर रखिएगा, मतलब ज़्यादा तेज़ मत कीजिएगा, नहीं तो जल जाएगा, अंदर से पकेगा भी नहीं। तो देखिए ये हमारा एक तरफ से हो गया है, सबको हम पलट लेते हैं एक एक करके। तो देखिए मेरा पलटा गया, अब इस तरफ से हम पलट के पका लेते हैं। दोनों तरफ से अच्छी तरीके से पलट पलट के पका लेंगे। हमारे बिहार में ज़्यादातर सब उड़द का दाल का कम बड़ा खाते हैं, ज़्यादातर इसको ये वाला चना का दाल का बड़ा खाते हैं। तो ऐसे आप इसको सूखा भी खा सकते हैं और दही में भी डाल के खा सकते हैं। तो देखिए हम सबको निकाल लिए हैं और बचा हुआ मेरा और भी है, उसको भी हम बना लेते हैं। तो इसको भी बन गया, इसको निकाल लेते हैं सबको। और इधर देखिए बड़ा हम दिखा रहे हैं, एकदम बन के मेरा तैयार। देखिए एकदम कितना सॉफ्ट है, एकदम एकदम हल्का हल्का सॉफ्ट है मुलायम। और ये नुकसान भी नहीं करेगा, ये बातर भी नहीं होता चना का दाल। तो इसको हम पानी में डाल देते हैं। पानी में हम नमक डाले हैं फूल जाएगा जब तक ये इधर देखिए ये दही है, ये दही हमारा घर का जमा हुआ रहता है, हम रेडीमेड दही नहीं यूज करते हैं। तो देखिए हम दही को निकाल लिए हैं और इधर देखिए मेरा बड़ा भी फूल गया है। तो दही को हम मिला लेंगे। देखिए हम दही को मिला लेते हैं क्योंकि दही मेरा थके थके था तो उस तरह हम बड़ा पे नहीं डाल सकते हैं, तो इसको मिला लें। तो देखिए दही मेरा मिल गया। अब इसको हम बड़ा निकाल देते हैं। तो बड़ा पूरा पानी भर गया है, देखिए इसको निकाल लेते हैं फिर से वापस। तो देखिए पानी को गार लें बड़ा में से, हाथ से निचोड़ के पानी गार लें। ऊपर से दही डाल सकते हैं आप, दही ऊपर से डाल दें अच्छी तरीके से, दही से पूरा मतलब कि बड़ा को ढक दें। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, जो चैनल पर नए आए होंगे वो सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को भी दबा लें, तो इससे मेरा वीडियो जब भी आएगा तो आपके पास आपको मैसेज मिल जाएगा। तो देखिए हम पूरा दही से सबको ढक दिए हैं पूरी अच्छी तरीके से। दही की इसको बड़ा को हम दही से पूरा चादर की तरह ढक दिए है। अब इस पर इमली का चटनी डालेंगे और इमली का चटनी मेरा चैनल पे अपलोड किया हुआ है, अगर आपको रेसिपी चाहिए तो वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं। तो देखिए हम इमली भी ऊपर से डाल दिए हैं अच्छी तरीके से। इस पर आप हरी चटनी भी डाल सकते हैं। इस पर ये मेरा भुना हुआ जीरा और लाल मिर्च का पाउडर है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसको भी ऊपर से थोड़ा सा छिड़क देते हैं और थोड़ा सा ऊपर से काला नमक डाल देंगे। ऐसे तो नमक नॉर्मल है, लेकिन दही में नमक नहीं डालते हैं तो इसलिए थोड़ा सा काला नमक डाल दें, इससे इसका टेस्ट बहुत चटपटा और अच्छा होता है। तो देखिए दही बड़ा मेरा एकदम तैयार है। तो आप बनाइए और टेस्ट करके बताइए हमें कि कैसा लगा हमारा दही बड़ा का वीडियो। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए। और देखिए हम आपको काट के दिखा रहे हैं कैसा है, बहुत अच्छा है, सॉफ्ट है, तो मुलायम। तो वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।